Good morning everyone. Kids, English में आज हम लोग रिवीजन करेंगे, क्योंकि बेटा हमारा अभी तक काफ़ी सिलेबस कंप्लीट हो चुका है और आपने बहुत सारी छुट्टियाँ भी बिताई हैं जिसमें आपने कई फेस्टिवल्स को एंजॉय किया होगा, है ना, लाइक दिवाली, छठ पूजा, है ना। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, जितना भी हम लर्न कर चुके हैं उसको रिवाइज करेंगे ताकि आपको पता चल सके कि आपकी कहाँ कमी है, उसमें हम और मेहनत करेंगे, राइट। तो ये बेटा आज मैंने रिवीजन में दो टॉपिक्स लिए हैं, इसकी मैं डिस्कस करूँगी और आंसर भी आपको बताऊँगी, लेकिन आपको अपनी कॉपी में खुद से राइट करने हैं, तभी ना आपको पता चलेगा कि आपको आ रहा है कि नहीं। क्योंकि ना बेटा, जैसे मैं अक्सर बताती हूँ, सुनने से कुछ नहीं होता है, प्रैक्टिस करने से ही होएगा, ठीक है। तो आप इसको क्या करना है, इंग्लिश कॉपी में बना लेना है, है ना। तो आज हम क्या कर रहे हैं, रिवीजन कर रहे हैं, ये दोनों चीज़ को रिवाइज कर रहे हैं। मैं अभी आपको आंसर बताऊंगी। बहुत सारे बच्चों को इसे पहले ही आते होंगे, लेकिन जिनको नहीं आ रहे हैं उनके लिए एक मौका और है कि वो अपना सीख सकें और अपनी इंग्लिश कॉपी में उसे नोट कर सकें, ठीक है। तो आप थोड़ा सा पीछे आप अगर याद करोगे तो हमने क्या बनाया था, मेक न्यू वर्ड्स बनाया था ना। मेक मीन्स बनाना, न्यू मीन्स नए, वर्ड्स मीन्स शब्द, नए शब्द बनाना है। किससे, जैसे यहाँ पे एक आपको वर्ड दिया जाएगा, जैसे यहाँ पे है computer, C O M P U T E R, computer, ठीक है। तो आपको इसी लेटर से, इसी वर्ड से लेटर्स लेने हैं और उससे यहाँ तक टेन या इससे भी ज़्यादा हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। कम से कम आपको टेन वर्ड्स बनाने हैं, ठीक है। लेकिन फिर से मैं एक बार बता देती हूँ, आपको कोई भी लेटर बाहर से ऐड नहीं करना है। आपको इन्हीं लेटर, जो भी आप वर्ड लिखोगे यहाँ पे, तो ये इसी से होना चाहिए, इससे बाहर कुछ नहीं होना चाहिए, अपने मन से कुछ भी नहीं ऐड करना है, ठीक है। अब बेटा जैसे यहाँ पे है कंप्यूटर है, तो इसमें आप क्या क्या बना सकते हो, यहाँ पे लिखते जाना है। जैसे सबसे पहले सी ओ एम ई कम हो सकता है, आप प्रैक्टिस करोगे या आपने प्रैक्टिस की होगी तो आपको फटाफट ये आ जाएंगे, सी ओ एम ई कम, ठीक है। और इसमें क्या बन सकता है बेटा, नेक्स्ट आपको सोचना है, C O P cop, M O P mop, ठीक है। और क्या बन सकता है इसमें, आप P U T put, right, है ना, और पी ओ टी पॉट, और क्या बन सकता है इसमें, सी यू टी कट, है ना? और और क्या बन सकता है बेटा इसमें? इस तरह से आप, मुझे उम्मीद है कि आप इससे भी अच्छे जो वर्ड्स है बना लोगे। और यहाँ पे वैसे पहले नंबर राइट कर लेना है, उसके बाद टेन वर्ड्स या इससे भी ज़्यादा अगर बन सकेंगे तब तो और अच्छी बात है है ना बेटा? तो ये मैंने आपको बता दिया है कि कैसे करना है, इसी में से लेटर्स चूज करने हैं और इसी में से आपको बना लेना है, ठीक है? और नेक्स्ट टॉपिक है हमारा एंडिंग वर्ड्स। एंड होता है बेटा जो लास्ट में हो, जो एंड में हो, जहाँ पे ख़त्म होता है, है ना? तो एंडिंग वर्ड्स हैं इसमें। और इससे पहले हमने क्या किया था, बिगनिंग वर्ड्स। बिगनिंग में था वो आपको जो यहाँ पे जो टू लेटर्स थे वो था आपको उन लेटर्स को लेके शुरू में राइट करके उससे शब्द बनाने थे। और इसमें क्या है, एंडिंग वर्ड्स। आप जो भी वर्ड सोचोगे या आप राइट करोगे तो उसके एंड में, उसके लास्ट में ये दोनों लेटर्स आने चाहिए, ठीक है? तो अब आपको बेटा जैसे फर्स्ट में है सी के, तो आपको ऐसा कोई भी वर्ड सोचना है जिसके लास्ट में सी के आएगा। इसमें थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस की ज़्यादा ज़रूरत है क्योंकि अक्सर बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इसको स्टार्ट में ही, स्टार्टिंग में ही लगा के शब्द बना देते हैं तो फिर वो रॉन्ग हो जाएगा। आपको बार बार इसको हेडिंग को देखना है कि आप क्या कर रहे हो, आप क्या कर रहे हो, एंडिंग वर्ड्स कर रहे हैं हम लोग, ठीक है? तो ये जो लेटर्स हैं कहाँ पे आने चाहिए, एंड में। किसी भी शब्द में जो हम बनाएंगे उसके लास्ट में ये एंड में आना चाहिए, जैसे सी के, ठीक है? अब आपको सोचना है कि सी के कहाँ कहाँ आता है, सोचिए। जैसे sick, S I C K, sick आया ना, C S I C K sick, और फिर pick, P I C K pick. इसमें हम एक राइट करके बताते हैं आपको। जैसे सी के है ना, तो इसमें आप क्या लिखोगे, sick, S I C K, sick. तो लास्ट में सी के यहाँ पे भी है, और एक लिख सकते हैं pick, P I C K. तो इसमें भी बेटा सी के आया, तो हमारे ये दोनों वर्ड्स क्या हैं, सही है, ठीक है। सिक, पिक, लिक, है ना, और टिक भी हो सकता है। बहुत सारे शब्द आप बनाओगे, जब आप आ, सोचोगे ना तो बहुत सारे शब्द आपको अपने आप आने लगेंगे।
और ऐसे ही बेटा ये मैंने एक एग्जांपल दे दिया है, बाकी सब आपको अपने से बनाना है। ए टी है तो लास्ट में कैसे, कौन सा जो वर्ड है जिसके लास्ट में ए टी आएगा? ऐसे तो बहुत सारे हैं, इजी भी हैं, रैट, बैट, कैट, हैट, है ना, मैट। तो आपको जो अच्छा लगे, अच्छा शब्द, थोड़ा बड़ा शब्द हो तो और अच्छी बात है, ठीक है। नेक्स्ट है एन जी। अब लास्ट में एन जी किसमें आता है? Ring, R I N G ring, ठीक है, S I N G sing, W I N G wing, ठीक है बेटा। तो जो भी आप शब्द लिखोगे, वर्ड्स लिखोगे, उसका कुछ मीनिंग भी होना चाहिए, ठीक। और नेक्स्ट है एस टी, ठीक है। तो एस टी है तो लास्ट में क्या आना चाहिए? एस टी। तो आप आप सोचोगे, सोचो क्या हो सकता है? बेस्ट, रेस्ट, नेस्ट। नेस्ट के स्पेलिंग सबको आते हैं, N E S T, last में क्या आया? एस टी, ठीक है। और रेस्ट में आर ई एस टी, ठीक है। और फिर क्या है? Best, B E S T, best, last में सबके एस टी आया है ना। तो क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, एंडिंग वर्ड्स कर रहे हैं। ऐसे ही ओ एन, सून, मून ऐसे बना लेना है। और डबल एस से क्या बनाओगे? क्लास, ग्लास, ग्रास, है ना। सारे मैंने इजी वर्ड्स दिए हैं और ये आपको पहले बनवाए भी गए हैं और मैंने एग्जाम्पल भी बता दिया है। और इसको बेटा आपको बहुत अच्छे तरीके से इंग्लिश कॉपी में प्रैक्टिस करते हुए राइट कर लेना है, क्योंकि बेटा ये एक तरह का आपका टेस्ट ही होगा। अभी हम लोग क्या करेंगे, हर चीज़ का रिवीजन करते जाएंगे ताकि आप पे कोई बर्डन नहीं हो, या जो बच्चे पहले नहीं कर पाए हैं किसी कारण से, है ना, तो उनको अभी ये सारा चीज़ मिल जाए। तो इसको बेटा इंग्लिश कॉपी में बना लेना है, ओके।